ये वीडियो किसी का दिल दुखाने के लिए, गुर्दे दुखाने के लिए या फिर फेफड़े दुखाने के लिए नहीं, बस एंटरटेनिंग पर्पस के लिए so don't go any hate keep smiling आठवें एपिसोड का आगाज होते ही नैना को चीलें अगवा कर लेती हैं,
ओ तेरी खैर, ये क्या हो गया?
क्योंकि ये चीलें लड़कियाँ बेचने का धंधा करती हैं। बानी को जब पता चलता है कि नैना और लड़कियाँ ट्रक में है तो वो भी ट्रक के पीछे nagin बन के पीछा करना शुरू कर देती है। लेकिन एक मिनट, क्या nagin ट्रक की स्पीड का मुकाबला कर सकती है?
नहीं।
खैर, इससे बड़ा सवाल तो यह है कि क्या nagin इंसान का रूप ले सकती है? <laughs> और ये बस ये drama एक मजाक है तो हम भी मजाक कर रहे हैं।
भाई पैसा हो तो क्या कुछ नहीं हो सकता है।
अब इस गंजे मुंशी ने इस ट्रक में एक अदद बम भी फिट किया होता है।
अच्छा।
लेकिन क्यों? लड़कियों का बिजनेस है, लड़कियों को नुकसान नहीं होना चाहिए, लेकिन ट्रक में बम फिट किया हुआ है।
पैसा बर्बाद।
अरे यार पागल हो क्या, बिजनेसमैन बनोगे तुम चीलो। और इधर देखो, यहाँ बानी उड़ के ट्रक पर चढ़ जाती है। वाह बानी वाह। फिर बानी सारी लड़कियों को एक एक करके बचा लेती है, लेकिन नैना जिसको ये ढूंढ रही थी वो बम के साथ पाट जाती है, यानी मर जाती है, और बानी को वीर बचा के अपने घर ले जाता है।
मरेगा साला, सौ टक्का मरेगा कंफर्म।
लेकिन एक मिनट, जब वीर चील बना था तो उसने ये बच्चों वाली जैकेट नहीं थी पहनी, अब कैसे आ गई?
हिपोक्रेसी की भी सीमा होती है।
फिर काफी देर बाद जब बानी को होश आता है तो वो कहती है, अरे बेवकूफ नागिनों की रानी बानी, पहले कुछ आराम शराम करो, पियो पानी शानी।
मेरा फोन।
लेकिन नहीं, बानी ने तो जय को है काल लगानी।
हाय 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 हाय, कुर्बान जाऊं तेरी अदाकारी पे।
जैसे आजकल नौजवान उठते ही नहीं कहते।
मेरा फोन।
खैर ये जहाँ होती है उसी जगह जय को बुलाती है और उसके साथ चली जाती है। पर एक मिनट, nagin के पास मोबाइल कैसे आ गया? क्योंकि जब ये चील इसको आसमान की बुलंदियों पे ले गया था, इसके हाथ भी खाली थे, इसके पास कोई मोबाइल नहीं था, इसके पास कोई बैग भी नहीं है और ना ही इसके पास कोई जेब है। तो क्या नागिनों के कपड़ों की तरह इनका मोबाइल भी इच्छाधारी होता है? जब मर्जी जहां मर्जी गायब हो जाता है और जहां मर्जी आ भी जाता है वापस।
तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं।
और जब ये दोनों घर पहुंचते हैं तो वीर पहले ही बानी के घर पहुंचा होता है बाजी के रिश्ते के लिए। खैर तू तू मैं मैं होने के बाद जब वीर चला जाता है तो बानी को गुस्सा आता है, तो वो गुस्से में वीर के घर चली जाती है। वाह, ये लड़की हो के रात हो दिन हो कहीं भी किसी भी वक्त जा सकती है। और यहाँ पे अगर कोई वॉशरूम में भी जा रहा हो तो पीछे से आवाज आती है, भाई किधर? खैर जब वीर दरवाजा खोलता है तो बानी कहती है,
मेरे होते हुए ये शादी कभी नहीं हो सकती।
अरे हे बानी, जब मियाँ बीवी राजी तो क्या करेगी बानी बाजी। ये वीर को दो तीन सुना के इसके घर से निकल रही होती है कि जय पहले ही इसके इंतजार में खड़ा होता है। वाह,
देखो देखो, दरिंदगी चेहरे से टपकती है। नंबर एक का कमीना है।
छी छी छी, आंखें देखो, नीयत में खोट साफ नजर आता है, हवस से भरी हुई।
फिर ये जंगल के रास्ते जा रहे होते हैं तो रास्ते में एक बूढ़े आदमी को देखते हैं और जय बानी को कहते हैं, बानी भी दिल ही दिल में कह रही होती है कि अब है मैं भी तो तुम्हारे साथ ही हूँ, मुझे कैसे पता।
ये है कौन?
फिर ये रोक के उस नागों वाले मंदिर के रास्ते के बारे में पूछते हैं और वो बूढ़ा आदमी कहता है,
मंदिर इसका रास्ता एकदम सीधा है, वहाँ कोई घुमाव कोई मुड़ाव नहीं आता, लेकिन तुम ये गाड़ी से अपना रास्ता तय नहीं कर सकते।
और थोड़ा सा आगे जाने पे पता चलता है कि जहां से गुजर के आए थे वहीं पे पता नहीं कैसे थ्री डी मंदिर नमूदार हो जाता है। जब बानी मंदिर के दरवाजे को हाथ लगाती है तो उसे नाग दिखाई देते हैं। नाग देख के डर जाती है। <laughs> लाओ साहब खुद नागिन है फिर भी नागों से डर रही है। अरे क्या नागिन बनोगी तुम। और जब जय हाथ लगाता है उसको चील नजर आते हैं, जय का तराई निकल जाता है। इसके बाद फिर वही मोस्ट फनी पार्ट, बानी जय को कहती है कि अगर हमें अपनी असल हकीकत मालूम करनी है तो हमें प्रार्थना करनी होगी, हमें शिव जी को खुश करना होगा, प्रसन्न करना होगा। प्रसन्न सपन्ने यार कुछ कहते हैं हिंदी में खुश करने को। और नाग नागिनों का भगवान खुश कैसे होता है? <laughs> मुजरा। और आखिरकार इनके भगवान अस्पन्य यार खुश हो जाते हैं और इनकी असल हकीकत सामने आ जाती है। फिर ये नाग नागिन आम मुजरे से प्रोफेशनल डिजिटल मुजरा शुरू कर देते हैं और इसी दौरान इनको सब कुछ याद आ जाता है। नागिन भी डेले खोलती है, जय भी इतने बसुरे डेले खोलता है। वीर भी इनके पीछे पीछे आके मंदिर के बाहर बेहोश हो जाता है। बानी जय को कहती है कि हम इस चील को यहाँ पे इधर अभी मार देते हैं, लेकिन फिर इसको याद आता है कि नहीं, भगवान ने कहा था कि पहला हमला किसी पे नहीं करना,
एक चील पे तुम तभी हमला कर सकती हो जब वो तुम पर हमला करे, उससे पहले नहीं।
भले ही आपका दुश्मन आपको पहला हमला करके ही मार दे, फिर आप दूसरा हमला करते रहना। उसके लिए आपको फिर दस हजार साल बाद पुनर्जन्म लेना पड़ेगा, फिर आप आना दूसरा हमला करने अपने दुश्मन पर। लेकिन तब आपको फिर याद आ जाएगा कि वे यार पहला हमला नहीं कर सकते, वो तब दोबारा आप पे हमला करके आपको मार देगा। फिर आप मर के हजारों साल बाद तपस्या करके जन्म लेना, फिर आप आना दोबारा। इसी तरह यह प्रोसेस चलता रहेगा।
मेरा तो इतना लाइफ खराब हो गया है, इतना लाइफ खराब हो गया है मेरा।
खैर ये जस्ट मजाक था। नाइन एपिसोड्स हो चुके हैं और छह पार्ट हो चुके हैं इस सीरीज के। अगर आप चाहते हैं कि ये इसी तरह आगे भी चलता रहे तो लाइक करें और नीचे मुझे कमेंट्स में बताएं, ठीक है ना। लाइक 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 करना मत भूलें। अगर आप पहली दफा तशरीफ लाएं तो सब्सक्राइब भी करें। तो चलता हूं यार दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, keep smiling and खुदा हाफिज।